नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लेना। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है मदरसन वायरिंग्स लिमिटेड। तो Motherson Sumi Wirings Limited basically Samvardhana Motherson International Limited company का ही एक सब्सिडरीज कंपनी था। तो उसको डीमर्ज किया गया और उसको अलग से मार्केट में लिस्टिंग किया गया। तो लिस्टिंग करने के बाद कंपनी के ऊपर आज तक अभी तक उतना खास परफॉर्मेंस नहीं हुआ। अभी देखा जाए तो कंपनी लाइफ टाइम हाइप के आसपास है, फिर भी जो जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जिस तरीके से संवर्धन मदरसन कंपनी लगातार भागते चले जा रहे हैं उसी तरीके से इस कंपनी भी भागेगा। तो उसके लिए बहुत सारे कमेंट्स मुझे आते रहते हैं कि इसके ऊपर जो जर्नी है वो कब स्टार्ट होंगे। देखिए मार्केट में आ, कोई आपको ये नहीं बता पाएंगे कि कौन सा सेक्टर कब भागेगा। हमेशा एक कंपनी के ऊपर प्रेडिक्शन करके कंपनी के बिजनेस के ऊपर जांच करके काम किया जाता है। तो मदरसन वायरिंग्स लिमिटेड के ऊपर मैं बहुत पॉजिटिव हूँ। इसके पीछे दो रीज़न है। पहले रीज़न क्या है, कंपनी का परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस मुझे बेस्ट लगा। जैसे R O C R O best है, इनकम ज़बरदस्त है और कंपनी की इंडस्ट्रीज पी रेशियो और खुद के पी रेशियो अराउंड आसपास ही है, उतना ज़्यादा हाई नहीं है। चलो एक बार मैं आपको पी रेशियो दिखा भी देता हूँ। एक टाइम चला गया था सिक्सटी के ऊपर और आज कहाँ पे है, फिफ्टी के नीचे। ओवरऑल कंपनी का जो पी रेशियो है वो एक रेंज के बेसिस में है। अभी एक चीज़ और भी यहाँ पे एडिंग करूँगा जिसके ऊपर आपको ध्यान से इस चीज़ों को देखना है कि कंपनी के ऊपर जो क्वार्टर रिजल्ट है, इस बार कंपनी सिर्फ हाईएस्ट रिजल्ट नहीं हाईएस्ट सेल्स को भी जनरेट किया। तो सेल्स लगातार यहाँ पे सेल्स को मेंटेन किया, अच्छा खासा सेल्स इस बार इंक्रीज किया, एक्सपेंस को कंट्रोल किया। उसके बाद नेट प्रॉफिट 170 से 50 बना, 138 बना, 190 बना, मतलब बेस्ट तरीके से कंपनी के एक प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ यहाँ पे मेंटेन हो रहा है। तो मुझे लगता है जो सिचुएशन बना है उस सिचुएशन के बेसिस में कंपनी आगे बढ़ने के पोटेंशियल लगते हैं। हाँ, थोड़ा सा अभी स्लो में चल रहा है, कोई बात नहीं, हमेशा कंपनी रॉकेट बनेगा ऐसे होगा नहीं, मगर जिस तरीके से मुझे टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स मिला उस बेसिस में मुझे लगता है कंपनी अच्छा खासा ग्रोथ कर पाएंगे। जैसे कंपनी के ऊपर एक कप विद हंड्रेड पैटर्न्स बना और फाइनली वो ब्रेकआउट भी किया और इसका जो लाइफ टाइम हाई है उसको ब्रेक कर, मतलब उसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है, उतना स्ट्रांगली ब्रेकआउट यहाँ पे नहीं हो रहा है। जिसके चलते मुझे लगता है जो करेक्शन हुआ, जिस नीचे लेवल को टच किया एंटी लेवल के हिसाब से, और उस बेसिस में कंपनी क्या किया ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। अगर इस लेवल तक गए तो कहाँ तक जाने का चांसेस है, एट्टी रुपीज़ तक मेरा टारगेट बनने का चांसेस है। तो इसके लिए मैं इंतजार करूंगा क्योंकि जिस तरीके से कंपनी बार बार इस सपोर्ट लेवल को रिटेस्ट किया है, बार बार 200 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग दिया है, इसका क्लियर कट एक अंदाजा दे रहा है कि कंपनी ऊपर जाकर ही दम लेंगे। तो कब ऊपर जाएगा वो तो मुझे पता नहीं, मगर इस कंपनी के ऊपर मैं जो ट्रेड लेके रखा हूँ उसको मैं जरूर कंटिन्यू करूँगा, क्योंकि हर किसी का एक अलग अलग ओपिनियन होना चाहिए, अलग अलग स्ट्रेटजीज के बेसिस में काम करना चाहिए। तो मैं इस कंपनी के ऊपर ऑब्वियसली पॉजिटिवली ग्रोथ मेंटेन करके काम करूँगा। आपके क्या ओपिनियन है उस ओपिनियन को जरूर एक बार मेरे साथ शेयर करना। तो नमूरा ने इस कंपनी के ऊपर एक प्राइस को एडजस्टमेंट किया था, 78 तक आएगा। उसके बाद कंपनी एटी, 81 पहले जो टारगेट उन्होंने रखा था वो थोड़ा सा रिड्यूस करके 78 तक रखा गया। तो फाइनली उस टारगेट को अचीव करेंगे। मेरे हिसाब से मेरा जो टारगेट है वो 80 के आसपास ही है, तो उस लेवल तक जाने का चांसेस ज़्यादा है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस कंपनी के ऊपर आपके क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है सुमितोमो केमिकल्स लिमिटेड। देखिए मैं इस कंपनी के ऊपर चीख चीख कर आपको वीडियो जब बना रहा, बना था तब मैंने आपको चीख चीख कर यही बताया कि केमिकल्स कंपनी को इतना आ, मतलब ख़राब मत समझना कि आज आपको केमिकल्स कंपनी के ऊपर बिग मतलब करेक्शन देखने को मिला। बहुत सारे लोगों का डाउट सही है केमिकल्स कंपनी क्या फिर से खड़ा हो पाएंगे, क्या फिर से रिकवरी कर पाएंगे। तो उसके लिए मैं बार बार आपको चीख चीख कर एक ही बात बताया था कि केमिकल्स कंपनी एक ऐसे कंपनी है जो आपको मल्टीबैगर रिटर्न देने के लिए कभी भी रोकेंगे नहीं, क्योंकि केमिकल का डिमांड आज जितना है फ्यूचर में कई गुना ज़्यादा बढ़ने वाला है। क्योंकि केमिकल्स के बिना कोई भी प्रोडक्ट तैयार ही नहीं होगा। आप खाने पीने का चीज़ से लेकर, आप पहनने का चीज़ से लेकर, आप एडिसिव इंडस्ट्रीज़ में, पेन इंडस्ट्रीज़ में, टायर इंडस्ट्रीज़ में, तो हर जगह पे पेंट यूज़ किया जाता है, हर जगह पे। तो पेंट का जो डिमांड है वो ऑब्वियसली ज़्यादा है। तो और सुमितोमो केमिकल एक जापानीज बेसिस कंपनी है और इसका जो पेरेंट कंपनी है वो जापानीज में है और इंडिया में सब्सिडरीज लेकर काम कर रहा है। और बेसिकली सुमितोमो केमिकल के एक पॉजिटिव पॉइंट है, कंपनी एक एग्रो केमिकल इंडस्ट्रीज़ में काम करता है। हाँ, बहुत सारे लोगों का यही डाउट था कि सर एग्रो केमिकल इंडस्ट्रीज़ में अगर पेयर कंपनी के बारे में बात करूँ तो सुमितोमो केमिकल इंडिया के थर्ड लार्जेस्ट केमिकल कंपनी है। ये बात तो सही है, मगर दिक्कत यही में था कि कंपनी का सेल्स ग्रोथ प्रॉफिट ग्रोथ खराब हो गया था। मगर इस बार कंपनी उसको रिकवरी किया, सेल्स को पॉजिटिव लेके आया और प्रॉफिट को बहुत शानदार तरीके से पॉजिटिव लेके आए। और कंपनी का आरओसी बेस्ट है, कंपनी का कर्जा एकदम जीरो है। तो यही कारण के वजह से मैं हमेशा इंतजार कर रहा था कि कोई भी मुझे मौका मिले तो उस मौके का मैं फ़ायदा उठाऊंगा। तो फाइनली मुझे मौका मिला है जिसका मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करूंगा जो मैं डेटा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ उसको एडुकेशन पर्पस में ही लेना। आपको अगर इस डेटा के बेसिस में एंट्री लेना है तो आपके रिस्क के हिसाब से आपके SEBI registered एडवाइजर के साथ बातचीत करके ही काम करना, क्योंकि मेरा काम है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से सारी चीज़ों को शेयर करना, आपका काम है उसको वेरीफाई करके काम करना। तो चलो अभी देख लेते हैं इस कंपनी के पॉइंट मतलब सारे पॉइंट्स को एक साथ करके देख लेता हूँ कंपनी किस तरीके से ग्रोथ करा है। चलो सबसे पहले कंपनी के टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के ऊपर जाऊँगा। देखिए मुझे एक रेंज बना था जो कुछ इस तरीके से कप बना, उसके बाद हैंडल, उसके बाद हैंडल बना था। मैं सोच रहा था कि यहाँ पे ब्रेकआउट होगा तो उसके बाद मैं एक एंट्री लूँगा, मगर मेरे सोचने से तो मार्केट नहीं चलेगा, किसी के सोचने से मार्केट नहीं चलेगा, मार्केट मार्केट के हिसाब से चलेगा, बायर सेलर के ऊपर डिपेंड करके और सप्लाई डिमांड के ऊपर डिपेंड करके ही यहाँ पे काम होगा। तो बेसिकली कंपनी नीचे आ गया, तो जो पैटर्न्स बना था उस पैटर्न्स को कैंसिलेशन किया, मतलब कर दिया मैंने, क्योंकि कप के नीचे रेंज बन चुके हैं, मतलब वो पैटर्न्स एग्जिट कर, मतलब उस पैटर्न्स का कोई वैल्यूएशन नहीं है। तो दोबारा मैंने इंतजार किया कि अगर यहाँ से एक कप विद हैंडल पैटर्न्स बने तो मैं फिर से एंट्री लूँगा, मगर बना नहीं। फाइनली मुझे एक पैटर्न्स मिला। वो फाइनली पैटर्न कहाँ पे मिला मैं आपको बता दूं। कंपनी देखिए लाइफ टाइम हाई को फिर से ब्रेक करने का कोशिश, देखिए यही पावर होते हैं। यहाँ से बाउंस बैक क्यों किया, मैंने आपको पहले से ही मार्किंग करके दिया था। मैंने आपको ये बताया था कि इस रेंज को जब भी टच करेंगे तो वहाँ से बाउंस बैक करने का चांसेस है। और देखिए किस तरीके से किस तरीके से बाउंस बैक कर रहा है, और वो हायर लेवल तक जाकर ही दम लेंगे। तो हायर लेवल में जाकर दम क्यों लेंगे, क्योंकि इस यहाँ पे स्ट्रांगली क्या है, स्ट्रांगली एक सपोर्ट जोन है। तो सपोर्ट के साथ साथ एक डिमांड जोन भी है, क्योंकि यहाँ से ही कंपनी बिग बाउंस किया था और यहाँ से फिर से बिग बाउंस कर रहा है। तो चीज़ों को पहले समझिए। टेक्निकली टेक्निकली चार्ट पैटर्न आप अगर जब डिटेल्स में सीखेंगे ना तो आपको पता चलेगा। मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करिए कि आप टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स को एक एक करके सीखना चाहते हैं, जो मैं खुद काम करता हूँ, जिस टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ, और डीपली मैं आपको स्टडी करके बताऊँगा कि मैं किस तरीके से टेक्निकली चार्ट के पैटर्न्स को यूज़ करके काम करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मुझे एक पैटर्न्स मिला जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। फाइनली एक लंबा सा जर्नी के बेसिस में मुझे क्या बना, एक कप मिला। तो ये लंबा सा जर्नी के बेसिस में एक कप मिला और छोटा सा क्या मिला, यहाँ पे एक छोटा सा हैंडल मिला। देखिए हैंडल कितना भी छोटा हो उसमें फ़र्क नहीं पड़ेगा, फ़र्क यहीं पे यहीं पे पड़ेगा कि आपको मिला कि नहीं मिला। तो काफ़ी हैंडल पैटर्न्स मिला। फाइनली अगर यहाँ पे कोई ब्रेकआउट और ब्रेकआउट कंफर्मेशन मिले तो जरूर यहाँ पे मैं एक एंट्री लेने वाला हूँ। अभी कंपनीज के ऊपर अगर इस तरीके से पैटर्न्स कंप्लीट हुआ और ब्रेकआउट भी कर दिए तो मेरा टारगेट कहाँ तक रहेगा, उसके लिए बता दूँ मेरा जो टारगेट रहेगा वो कुछ इस तरीके से टारगेट लेकर मैं चलूँगा, क्योंकि कप का जो साइज है उसको मार्किंग करने करके मैं देखा तो 31% के आसपास टारगेट मिलने का चांसेस है। तो बेसिकली बेस्ट तरीके से एंट्री मिलने का और टारगेट मिलने का चांसेस है। इस बेसिस में मैं जरूर इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू करूँगा। अभी इस कंपनी के ऊपर एक चीज़ को नोटिस करना कि मैंने ट्रेड क्यों लिया, ट्रेड क्यों लेने वाला हूँ, उसके पीछे रीज़न यही है कि सुमितोमो केमिकल्स कंपनी के ऊपर जो क्वार्टर रिजल्ट है वो इस बार company positively quarter result publish किया। जो बहुत दिनों से कंपनी का रिजल्ट खराब होते चले जा रहे थे, लगातार एक रिजल्ट खराब परफॉर्मेंस देखने को मिला था, उसको रिकवरी करने की कोशिश किया। एक्सपेंस को मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट हाईएस्ट जनरेट हुआ पिछले सालों की तुलना से, पिछले क्वार्टर की तुलना से। जब कंपनी दो तरीके से एस्टीमेट को बीट करता है, मतलब quarter of quarter basis and year of year basis, तब उस कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा बूस्ट देखने को मिलता है। तो मुझे लगता है शानदार तरीके से कंपनी का परफॉर्मेंस हुआ है, उस बेसिस में कंपनी के आगे बढ़ने का दम है। तो बाकी आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है LTTS, मतलब Larsen and Toubro technology services limited, जो एक IT sector से बिलोंग करता है। मान लेता हूँ मैं कंपनी छोटा सा कंपनी है, फिर भी कंपनी आज large categories IT sector industries में खुद को शामिल करा चुके हैं। तो एक अच्छी बात है, क्योंकि अगर आप बड़े जो आदमी होते हैं उसके साथ अगर आपके उठक बैठक होता है तो आपका एक लाइफस्टाइल चेंज हो जाएगा, आपका थिंकिंग चेंज हो जाएगा। तो इसीलिए इस कंपनी के ऊपर जो थिंकिंग है ऑब्वियसली चेंज हो रहा है और इसीलिए कंपनी के ऊपर एक शानदार तरीके से मोमेंटम जर्नी आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर एक बिग क्रैश हुआ, जब मेरा टारगेट अचीव हुआ उसके बाद बिग क्रैश हुआ। टारगेट कहाँ पे अचीव हुआ आप देख सकते हैं, पहले कप विद हैंड पैटर्न्स बना था, फाइनली ब्रेकआउट होने के बाद रिटेस्ट किया, उसके बाद टारगेट अचीव किया।
और मैंने ये भी आपको कहा कि टारगेट अचीव होने के बाद उस कंपनी के ऊपर अगर बिग क्रैश हुआ, कुछ भी हुआ, उसके लिए मैं कभी भी आ, कोई मतलब दोबारा कोई काम नहीं करता हूँ जब तक मुझे फ्रेश कोई एंट्री ना मिले। तो बेसिकली कंपनीज के ऊपर फिर से मैं सोच रहा था कि यहाँ पे कंपनी के ऊपर कब बन रहा है, एक हैंडल पैटर्न क्रिएट करे तो ऑब्वियसली एक एंट्री लूंगा। तो मुझे लगता है यहाँ से अगर बाउंस बैक करके ऊपर गए तो एक एंट्री बन सकता है। और यहाँ से बाउंस बैक देखिए कंपनी करना स्टार्ट कर चुके हैं, क्योंकि जब भी कंपनी इस लेवल को स्ट्रांगली एक सपोर्ट लेवल को टच किया, यहाँ से कंपनी बैक करने का कोशिश कर रहा है, क्योंकि यही कंपनी के लिए एक स्ट्रांगली सपोर्ट है। यहाँ से कंपनी बाउंस बैक किया था शानदार तरीके से, और प्रीवियस भी डेटा देखेंगे तो यहाँ से ही देखिए कंपनी के ऊपर बिग बाउंस देखने को मिला था। मतलब हिस्ट्री को चेक किया जाए तो कंपनी इस लेवल से बहुत शानदार तरीके से ग्रोथ किया और यही कारण की वजह से कंपनी के ऊपर एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो मैं इस कंपनी के ऊपर ऑब्वियसली पॉजिटिव थिंकिंग लेकर चल रहा हूँ। बाकी आपके क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करना, क्योंकि बेसिकली इस कंपनी के ऊपर मेरा ट्रेड नेक्स्ट ट्रेड जो बनने जा रहा है उससे पहले कंपनी के ऊपर फाइनेंशियल डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो थोड़ा सा यहाँ पे फ़र्क दिखा सेल्स में और एक्सपेंस के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट में, क्योंकि पिछले बार का जो प्रॉफिट हुआ था उससे थोड़ा सा प्रॉफिट बढ़ा, उतना ज़्यादा नहीं बढ़ा। फिर भी आईटी सेक्टर के बाकी कंपनीज को देखा जाए, मतलब पेयर कंपनी के बारे में बात करूँ, आप ध्यान से देखना इस चीज़ को, टीसीएस का क्वार्टरली रिजल्ट खराब है और इन्फोसिस का चलो ठीक ठाक है। और कंपनी देखिए एचसीएल टेक से लेकर विप्रो से लेकर एल टी माइंटी, टेक महिंद्रा, सारे कंपनीज का हालत नेगेटिव में है। फिर भी एल टी आई टेक्नोलॉजी है वो थोड़ा सा पॉजिटिव में प्रॉफिट जनरेट किया। तो कहने का मतलब है जो परसिस्टेंट एंड इन्फोसिस कंपनी है, इसलिए मैं इस दोनों कंपनी को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रस्ट इसलिए करता हूँ कि ये कोई भी हालत हो, कोई भी सिचुएशन हो, सेल्स कितना भी कम हो, प्रॉफिट में वो कम मतलब आ, हमेशा दूसरे कंपनी से आगे रहते हैं। तो बाकी L T I technologies limited के ऊपर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है colour chips in new media limited. तो colour chips new media limited जो बेसिकली एक थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स करोड़ का कंपनी है और कंपनी के ऊपर गुड अपडेट यही है कि कंपनी बोनस देने जा रहा है। तो कंपनी बोनस किस तरीके से देने वाला है, सॉरी कंपनी स्पीड देने जा रहा है। देखिए कंपनी के फेस वैल्यू जो है वो एक्चुअली दस का फेस वैल्यू था, अभी दो बनने जा रहा है, मतलब कंपनी एक के बदले पाँच शेयर देने वाला है। तो जो लोग SPLIT पाना चाहते हैं तो इस कंपनी के ऊपर डीपली रिसर्च करें, उसके बाद काम करें। आई होप वीडियो में आपको जानकारी मिल चुके हैं। वीडियो में जानकारी अगर अच्छा मिला तो प्लीज़ एक प्यारा सा लाइक कर देना और दोस्तों के साथ भी शेयर कर लेना। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।